चलिए तो शुरू करते हैं हम। अभी देखते हैं कौन कौन लोग जुड़ जाते हैं जल्दी से। तो देखो, सबसे पहले जो है हमारा यहाँ पर फर्स्ट यूनिट, ये हम पढ़ रहे हैं paper number five plant physiology and metabolism, ठीक है। इसकी फर्स्ट यूनिट जो है उसके अंदर क्या क्या चीज़ें हैं। देखो यूनिट जो फर्स्ट है ना वो काफ़ी बड़ी यूनिट है। फर्स्ट यूनिट है ना बहुत ही बड़ी यूनिट है, सबसे ज़्यादा बड़ी यूनिट यही है, बाकी सब छोटी छोटी यूनिट। फोर्थ यूनिट तो पांच टॉपिकों में पूरी है, ठीक है। तो हमें स्ट्रेटेजी इस तरह से बनानी है कि हम एग्जाम के अंदर पूरे दस के दस क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर सकें। मतलब हमारे पास ऐसी कैपेसिटी डेवलप हो जाए कि हम दस क्वेश्चन हमारे जान पहचान के वहाँ पर हमें मिले ताकि हम आंसर दे सकें। समझ में आ गया बात? ठीक है, ओके। तो देखो जो पहली यूनिट है ये काफ़ी बड़ी है, सेकंड यूनिट इससे थोड़ी छोटी है, ऐसे करके, है ना, ठीक है। तो हम किस तरह की स्ट्रेटेजी बनाएंगे, कहाँ से हमारे क्वेश्चन आते हैं, वो सारी चीज़ें। चार सेक्शन है, चार सेक्शन में से दो दो सेक्शन में से क्वेश्चन आ जाते हैं, किसी से भी सेक्शन से क्वेश्चन आ सकता है यहाँ पर इन चार में से। तो देखो पहला जो सेक्शन है हमारा वो है water relation in plant. Water relation in plant मतलब प्लांट का वाटर के साथ किस तरह का रिलेशन है, इसके बारे में हमें जानकारी देनी होती है। बहुत ही सिंपल सा ईजी क्वेश्चन है, बहुत आसान, आप आराम से कर पाओगे अगर ये क्वेश्चन आता है तो, ठीक है। Unique physiochemical property of water, ये क्वेश्चन बार बार रिपीट होता है, बहुत सी बार आ गया है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन हमारा इंपॉर्टेंट है यहाँ पर, unique physiochemical property of water, ठीक। फिर आता है हमारे पास केमिकल पोटेंशियल और वाटर पोटेंशियल। Short नोट में पूछा जाता है केमिकल पोटेंशियल क्या होता है, वाटर पोटेंशियल क्या होता है, इसके बारे में जानकारी देंगे, ठीक है। अपरेंट फ्री स्पेस, ये एक ही बार पूछा गया है, एक दो बार पूछा गया है, ज़्यादा इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। अगर हम इसको डिस्कार्ड भी कर दें तो हमारे पास में बल्क मूवमेंट ऑफ वाटर, इसको भी आप अदरवाइज ले सकते हैं। बाकी हमारा जो सबसे ज़्यादा पूछा गया क्वेश्चन है वो है सोइल प्लांट एटमॉस्फेयर कंटिन्यूअम, ठीक है। ये एस्पेक, ये बहुत सी बार पूछा गया, Short नोट भी पूछा गया, लॉन्ग क्वेश्चन भी पूछा गया, सब कुछ। एक है stomatal regulation of transportation transpiration sorry transpiration के समय स्टोमेटा का जो रेगुलेशन होता है वो कैसे होता है, ये भी हमसे पूछा गया है, ठीक है। इसी तरह signal transduction in guard cell membrane, जो गार्ड सेल मेम्ब्रेन होती है उसमें सिग्नल ट्रांसडक्शन किस प्रकार से होता है, कब उस स्टोमेटा बंद होना है, कब स्टोमेटा खुलना है, बस ये क्रियाविधि है यहाँ पर सिग्नल ट्रांसडक्शन गार्ड सेल का हमें बताना है इसके अंदर, ठीक है। स्टोमेटल रेगुलेशन बताना है, स्टोमेटा का रेगुलेशन कैसे होता है उसी के अंदर आ जाएगा हमारा, ठीक है। तो ये हमारा यहाँ पर ये फर्स्ट यूनिट का फर्स्ट पार्ट जो है, यहाँ से हमारे दो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है वो बनते हैं, और वो दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमारे क्या बनते हैं, तो देखो एक बार मैं इसको हटा देता हूँ, यहाँ से साफ कर देता हूँ क्लियर।
तो आपको समझ में आ जाएगा कौन से दो क्वेश्चन हमारे बनते हैं जो इंपॉर्टेंट है। एक फिजियोकेमिकल प्रॉपर्टी ऑफ वाटर और दूसरा आपका स्पेक, ठीक है। ये दो क्वेश्चन जो है हमारे बहुत ही पावरफुल यहाँ पर बन रहे हैं, एक तो स्पेक वाला और एक फिजियोकेमिकल प्रॉपर्टी ऑफ वाटर वाला, ठीक है। ऐसे इनमें से भी क्वेश्चन आ सकता है, ऐसी बात नहीं, ठीक है, ध्यान रखना, इसमें से भी आ सकता है। सोइल प्लांट रेगुलेशन, ये स्टोमेटल रेगुलेशन आ सकता है आपका, सिग्नल ट्रांसडक्शन आ सकता है गार्ड सेल का, वाटर पोटेंशियल पूछा जा सकता है, केमिकल पोटेंशियल पूछा जा सकता है। सब क्वेश्चन पूछे पूछने वाले हैं। बहुत मजबूत यूनिट है, यूनिट का पहला पार्ट बहुत मजबूत होता है, यहाँ से क्वेश्चन आता है, ठीक है। दूसरा सेक्शन है ट्रांसपोर्ट का, ये हमने फर्स्ट पेपर के अंदर भी पढ़े हैं, सारी चीज़ें वही है, ठीक है। पैसिव या नॉन मीडिएटेड ट्रांसपोर्ट, और इसके अंदर अर्नेस्ट इक्वेशन हमें निकालनी होती है, तो ये हम पढ़ चुके हैं नॉर्मली। इसी तरह पैसिव मीडिएटेड ट्रांसपोर्ट, ठीक है ना, सुगमित परिवहन, A T P drive active transport, uniport system, symport system और antiport system of ion channel. Ion channel पढ़ चुके हैं अपन, उसके अंदर तीनों सिस्टम हमने बताए हैं। Amino acids, protein and enzyme, ये अलग है, थोड़ा यहाँ से ब्रेक नहीं लगा, कोई बात नहीं है, ये जो एक अलग से सेक्शन है ये, ठीक है। ये जो सेक्शन है कैसा है, अलग से सेक्शन है, तो मैं इसको अलग कर ही देता हूँ, एक मिनट रुको, नहीं तो फिर से कन्फ्यूजन हो जाएगा। ये टाइप करते वक्त जो है क्या है, एक साथ जुड़ गया है ना, तो इसको हम अलग कर देते हैं यहाँ पर, ये देखो इस तरह से ना। तो अभी हो गया हमारे पांच सेक्शन अब इसके अंदर, है ना, चार की जगह कितने हो गए, पाँच हो गए, कोई बात नहीं। तो देखो यहाँ पर नेक्स्ट सेक्शन है अपने पास में अमीनो एसिड वाला ना, amino acid and protein enzyme, ये वाला सेक्शन है। तो इस अमीनो एसिड के बारे में जानकारी लेंगे हम, प्रोटीन के बारे में जानकारी लेंगे और एंजाइम्स के बारे में जानकारी लेंगे अपन, ठीक है। तो प्रोटीन के बारे में तो हम यहाँ पर जानकारी ले लेंगे स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन में, ठीक है। स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन में प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्सरी, क्वाटरनरी और डोमेन स्ट्रक्चर जो प्रोटीन की होती है उसके बारे में, फिर reverse turn and Ramachandran plot इसके बारे में, प्रोटीन स्टेबिलिटी के बारे में, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्सेस क्या है प्रोटीन के अंदर, हाइड्रोजन बॉन्डिंग, डाइसल्फाइड बॉन्डिंग और हाइड्रोफोबिक इंटरेक्शन, ये सब कुछ आ जाएगा प्रोटीन की संरचनाओं के अंदर, ठीक है। तो ये तो प्रोटीन का पूरा का पूरा एक चैप्टर हो गया हमारा कंप्लीट। इसी तरह यहाँ पर देखेंगे हम तो प्रोटीन के बाद का जो सिस्टम आता है वो आता है नोड फैक्टर। अब ये क्या है कि इसमें स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन को थोड़ा पहले लिख देते, इसको थोड़ा बाद में लिख देते, तो बात एक ही थी, कोई बात नहीं है, पढ़ना होता है वो तो। Nod factor, root nodulation and nitrogen fixation किस प्रकार से होता है, स्ट्रक्चर ऑफ अमीनो एसिड यहाँ पर आ गया आपका स्ट्रक्चर ऑफ अमीनो एसिड, ठीक है, इसलिए इस पोर्शन को बाद में दिया है। स्टीरियो आइसोमर्स क्या होते हैं, amphi amphi sorry amphoteric property, synthesis of amino acid, ठीक है, by reductive amination, G S Goget system और ट्रांस एमिनेशन, ये दो इंपॉर्टेंट पार्ट यहाँ पर हमारे हैं। नोड फैक्टर है, ठीक है, रूट नोडुलेशन है, ये हमारा है, नाइट्रोजन फिक्सेशन, और अमीनो एसिड की स्ट्रक्चर। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट है पार्ट यहाँ पर। इसी तरह यहाँ पर देखोगे आप तो रामचंद्र प्लॉट भी पूछ लिया है, ठीक है, स्ट्रक्चर पूछ लिए प्रोटीन की, प्रोटीन की स्ट्रक्चर बताइए, यहाँ से क्वेश्चन आता है, सारी बतानी है, ठीक है। रिवर्स ये आपका डाइसल्फाइड बॉन्डिंग के बारे में Short नोट, हाइड्रोफोबिक रिएक्शन के बारे में Short नोट पूछे जा चुके हैं, ठीक है। लास्ट एंड फाइनल इस यूनिट के अंदर जो पार्ट है वो है एंजाइम। एंजाइम की स्ट्रक्चर एंड प्रॉपर्टी ये पूछी जा चुकी है, ठीक है। सबस्ट्रेट रिलेशनशिप पूछा जा चुका है, enzyme substrate reaction, classification enzyme का कैसे किया जाता है और मैकेनिज्म ऑफ एंजाइम एक्शन। तो यहाँ मैकेनिज्म ऑफ एंजाइम एक्शन थोड़ा ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है और structure of property, structure and properties of enzyme ज़्यादा हो जाता है, ठीक है। कभी कभार क्लासिफिकेशन पूछ लिया जाता है। तो क्वेश्चन तो इनमें से एक भी ऐसा नहीं है कि वो छोड़ा गया है, सब में से क्वेश्चन कहीं ना कहीं कभी ना कभी क्वेश्चन आया, इसलिए सारा सब कुछ इंपॉर्टेंट होता है, अनप्रेडिक्टेबल चीज़ है, ठीक है। तो ये हो गई हमारी कौन सी unit, first unit. First unit के अंदर ये सारी चीज़ें हमें पढ़नी होती हैं, ठीक। आ जाओ नेक्स्ट यूनिट नंबर दो। यूनिट नंबर दो जो है उसके अंदर एक भाग तो है कार्बोहाइड्रेट का, ठीक है। जैसे पहला भाग में क्या था हमारा, पहले भाग में देखो, पहले भाग में एक तो है वाटर, फिर वो उस वाटर का ट्रांसपोर्ट कैसे होता है, फिर आ जाता है हमारा प्रोटीन का सारा सब कुछ, फिर आ जाता है एंजाइम, ठीक है। फिर उसके बाद में जो हम नेक्स्ट यूनिट में पढ़ेंगे वो आ जाएगा कार्बोहाइड्रेट, मतलब प्रोटीन हो गया, एंजाइम हो गया, कार्बोहाइड्रेट। कार्बोहाइड्रेट में कार्बोहाइड्रेट का क्लासिफिकेशन, उसकी संरचना, उसके फंक्शन, ठीक है, मोनोसेकेराइड, पॉलीसेकेराइड, ग्लाइकोप्रोटीन्स, ठीक है, इसके अंदर स्टार्च, सेलुलोज और पैक्टिस, ठीक है, ये है। इसी तरह फिर यहाँ पर एक ब्रेक लगाना मैं भूल गया हूँ, तो दोबारा से फिर से मैं ब्रेक लगाता हूँ यहाँ पर। ये वाला, ये देखो, ये वाला जो सेक्शन है ये फोटोसिंथेसिस का है, ठीक है। फोटोसिंथेसिस के अंदर आप देखोगे तो फोटोसिंथेसिस में यहाँ पर जा मत भैया, देखो फोटोसिंथेसिस में ये फोटोसिंथेसिस है, फोटोसिंथेसिस के अंदर फोटोसिंथेटिक पिगमेंट के बारे में, ठीक है, कौन कौन से होते हैं, absorption, transformation of radiant energy, photo oxidation, है ना, four complex of thylakoid membrane, ये सब कुछ चीज़ आ जाती है। फोटोसिंथेसिस कैसे होता है, कैसे कहाँ किया जाता है, किस प्रकार से किया जाता है संरचनाओं के अंदर, ठीक है। फिर आता है फोटोसिस्टम फर्स्ट, इसके अंदर साइटोक्रोम बी क्या होता है, क्या होता है, कॉम्प्लेक्स क्या होते हैं ये, ठीक है। और फोटोसिस्टम सेकंड, फर्स्ट और सेकंड, इनके बारे में पूरी जानकारी। यहाँ पर जो कपलिंग फैक्टर है, photolysis of water and oxygen का इवोल्यूशन कैसे होता है, वाटर का फोटोलाइसिस कैसे होता है, तो फोटोसिंथेसिस की रिएक्शन है कंप्लीटली, ठीक है। नॉन साइक्लिक और cyclic transportation of electron, electron का साइक चक्रीय और अचक्रीय प्रवाह जो होता है वो, ठीक है। Water, water cycle, proton gradient और फोटो फॉस्फोरिलेशन, ठीक है, ये आएगा इसके अंदर। फिर आएगा Calvin cycle, regulation of rubisco activity, control of the Calvin cycle, C four pathway, इसका एडेप्टिव सिग्निफिकेंस, केम पाथवे, तो इसमें पाथवे ज़्यादा है, ध्यान रखना। Calvin cycle, C four cycle है ना, आपका केम पाथवे, इसी तरह water water cycle, protein gradient, ये वाला एक पाथवे, ठीक है। नॉन साइक्लिक और नॉन साइक्लिक रिएक्शन जो फोटोसिंथेसिस के अंदर होती है वो उसका, ठीक है। डिफरेंस बिटवीन सी थ्री और C four cycle, plant glycolate pathway, ये सब पाथवे, ठीक है। फोटो रेस्पिरेशन, इसी तरह फोटो फॉस्फोरिलेशन, ये भी एक पाथवे है, फोटो रेस्पिरेशन, ठीक है, क्लोरो रेस्पिरेशन, ये देखो ये, और C O two concentrating mechanism into micro organism, ठीक है। ये तो ये जितने भी टॉपिक हैं मोटे मोटे से देखा जाए तो ये सब पाथवे हैं। और इस तरीके से हमारी दूसरी यूनिट होती है। पहला पोर्शन कार्बोहाइड्रेट का होता है और दूसरे दो पोर्शन के अंदर फोटोसिंथेसिस आता है कंप्लीटली, दूसरे सेकंड पोर्शन में फोटोसिंथेसिस। तो मैंने क्या कहा आपको कि आपकी जो यूनिट टू है ना वो बहुत सीधी है फर्स्ट की अपेक्षा। फर्स्ट में क्या है थोड़ा ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन है क्योंकि वहाँ से अनप्रिडिक्टेबल है, यहाँ पर प्रिडिक्टेबल है। अब अगर आप कार्बोहाइड्रेट वाला पोर्शन पढ़ के जाओगे या फोटोसिंथेसिस वाला पढ़ के जाओगे, कोई सा पढ़ के जाओ, दोनों में से क्वेश्चन आपको मिलने वाला है, ठीक है। इधर ऊपर वाले में से मिल जाएगा, यहाँ नीचे वाले में से भी एक क्वेश्चन मिल जाएगा, ज़्यादातर ये होता है, ठीक है। बाकी आपकी भाग्य के ऊपर डिपेंड करता है कि हो सकता है एग्जामिनर यहाँ इन दोनों सेक्शन में से एक एक क्वेश्चन पूछ ले और आप पढ़ के नहीं गए, चक्कर पड़ जाएगा, ध्यान रखना इस बात का, ओके। चलिए अभी आ जाते हैं हम <clears throat> next unit number तीन। अब देखो यूनिट नंबर तीन जो है ना वो है हमारे पास में किसकी, रेस्पिरेशन की यूनिट। ये जो यूनिट है हमारे पास यूनिट नंबर तीन, ये किसकी है हमारे पास, रेस्पिरेशन की। थोड़ी सी बड़ी कर देते हैं आपको और ज़्यादा क्लियर दिख जाएगा। रेस्पिरेशन यूनिट है ये। रेस्पिरेशन मतलब श्वसन, श्वसन करने वाली यूनिट है, ठीक है। देखो अब इस रेस्पिरेशन यूनिट के अंदर यूनिट नंबर तीन है रेस्पिरेशन, इसमें भी अपने पास में तीन भागों में इसको डिवाइड किया गया है। इसमें एक रेस्पिरेशन का पार्ट है, एक फैट का मेटाबॉलिज्म है और दूसरा सेकेंडरी मेटाबोलाइट है, ठीक है। तो अगर आप सेकेंडरी मेटाबोलाइट का एक क्वेश्चन मान के चलिए और बाकी एक क्वेश्चन दोनों दोनों, दोनों में से कोई सा भी एक आता है, ठीक है, यूनिट नंबर तीन के अंदर। तो देखो रेस्पिरेशन की बात करें तो एनारोबिक और एरोबिक रेस्पिरेशन, ये सब हम second year B S C second year में बहुत सारी चीज़ें आप पढ़ चुके हो इसकी plant physiology के अंदर, ठीक है ना। वहाँ एक किताब चलती है उसके अंदर बहुत सारी चीज़ें पढ़ चुके हो, बस थोड़ा सा लेवल बढ़ा के हम पढ़ाएंगे आपको, बाकी कहानियाँ वही है, ठीक है। Amphibolic nature of T C A cycle, T C A cycle आ गया, पेंटोज फॉस्फेट पाथवे आ गया, ग्लाइकोक्सिलेट पाथवे आ गया, ऑक्सीडेटिव फॉस्फोरिलेशन आ गया, ग्लूकोनियोजेनेसिस आ गया, high energy compounds, their synthesis and utilization. तो सारे साइकिल हैं इसके अंदर भी, तो ये रेस्पिरेशन भी वही कहानी आपकी साइकिल वाली है, ठीक है। बाकी फैट मेटाबॉलिज्म भी एक तरह का साइकिल ही है, तो यहाँ पर हमें synthesis of long chain fatty acid, ठीक है, लॉन्ग चेन फैटी एसिड का सिंथेसिस कैसे होता है ये, और लिपिड बायोसिंथेसिस एंड उसका ऑक्सीडेशन, लिपिड का बायोसिंथेसिस और उसका ऑक्सीडेशन, तो that is the fat metabolism, ठीक है। सेकेंडरी मेटाबोलाइट वाला जो पोर्शन है ये तो एक ही पोर्शन है ये मान के चलिए आप, बाकी ये वाला जो पोर्शन है ये थोड़ा अलग हो जाता है। इसमें सेकेंडरी मेटाबोलाइट में क्या है आपके biosynthesis and function of secondary metabolite, ये किस तरह से बनते हैं, ठीक है, with special reference to tannin, alkaloid और स्टेरॉइड। ये तीन है, टेनिन, एल्केलॉइड और स्टेरॉइड, ये तीन पॉइंट है यहाँ पर, तीनों को पढ़ना है हमें, तीनों इंपॉर्टेंट है और तीनों में से एक क्वेश्चन आपको मिल जाएगा, ठीक है। Biosynthesis and function of secondary metabolite ये क्या होता है पहले ये समझेंगे कि बायोसिंथेसिस कैसे होता है, फंक्शन क्या है सेकेंडरी मेटाबोलाइट, फिर उसके बाद हम टेनिन के बारे में जानकारी लेंगे, एल्केलॉइड्स और स्टेरॉइड्स के बारे में जानकारी लेंगे, ठीक है। तो ये हमारी यूनिट थर्ड होती है इस तरह से, बहुत सिंपल सी। अब फोर्थ यूनिट पे आओगे तो और ज़्यादा सिंपल हो जाएगा आपका काम। फोर्थ यूनिट में बांटा तो इसको चार भागों में इस तरह से, ठीक है, लेकिन यहाँ आप देखोगे, मैं इसको थोड़ा और बड़ा करता हूँ, ठीक है, आपको समझने के लिए इसको मैं थोड़ा और बड़ा करता हूँ, दिखेगा आपको आराम से आसानी से, ठीक है। चलिए तो देखो यहाँ पर आप देखोगे ना इसको, इसको आप देखो ध्यान से, यूनिट चार जो है आपकी वो क्या है, पहली यूनिट है आपके plant growth regulator. Plant plant growth regulator मतलब कि हार्मोन। हार्मोन में सबसे पहला है आपका ऑक्सिन, ऑक्सिन हार्मोन के बारे में, ऑक्सिन हार्मोन का केमिकल नेचर, ठीक है, बायोएसे, फिजियोलॉजिकल इफेक्ट और मोड ऑफ एक्शन, ये सारी चीज़ें यही है। देखो इसी तरह आप जिब्रेलिन, साइटोकाइनिन, एब्सिसिक एसिड और ये अलग है, फिजियोलॉजी ऑफ फ्लावरिंग प्लांट ये अलग है ना, फिजियोलॉजी ऑफ फ्लावरिंग, फ्लावरिंग की फिजियोलॉजी ये थोड़ा सा अलग हो जाता है हमारा। बाकी तो सारी चीज़ें आपकी सेम ही। अब देखो आप ऑक्सिन पढ़ लीजिए, जिब्रेलिन पढ़ लीजिए, साइटोकाइनिन पढ़ लीजिए और एबीए पढ़ लीजिए, एब्सिसिक एसिड, ठीक है। ये तीनों चीज, चार चीज़ें, एक दो तीन चार, चार पार्ट ये पढ़ लीजिए, आपको दो क्वेश्चन मिल जाएंगे, एक क्वेश्चन तो मिलेगा ही मिलेगा इसमें से। बाकी एक क्वेश्चन यहाँ से कभी कभार पूछा जाता है, इसमें आता है आपका फोटोपेरियडिज्म और वर्नलाइजेशन, पढ़ चुके हैं अपन, ठीक है, बहुत सिंपल सी चीज़ है, फोटोपेरियडिज्म और वर्नलाइजेशन, ठीक है। तो ये देखो बहुत ही सिंपल सी यूनिट आ जाती है अपनी फोर्थ यूनिट, ठीक है। तो अगर हम इस ओवरऑल इसको देखें सिलेबस को, तो हमें जो फर्स्ट यूनिट है ना वो थोड़ी टफ लगती है पढ़ते वक्त, पढ़ते हैं तो टफ लगती है, नहीं पढ़ता उसके लिए तो कोई भी टफ, कोई भी चीज़ टफ नहीं है, बाकी जो पढ़ता है उसके लिए क्या है, सब चीज़ें टफ है, ठीक है। तो ये जो टफ चीज़ है ना भाई, ये टफ चीज़ है, एक सेकेंड एक सेकेंड, ओके देखिए, ठीक है, ओके ओके ओके, क्या नहीं कुछ आ ही नहीं रहा, ठीक है जी। तो जो पढ़ता है ना उसके लिए तो सारी चीज़ें क्या है, आसान है, लेकिन जो पढ़ता ही नहीं है ना उसके लिए तो मतलब उसके लिए तो तब भी वही है तो आसान भी वही है, बात बराबर है उसके लिए तो, है ना। तो देखो यहाँ पर जब आप देखोगे तो ये वाली यूनिट जो है बहुत ही साधारण, सिंपल और जल्दी खत्म होने वाले हैं, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, आप बताओगे वैसे कर लेंगे, नहीं तो हम तो शुरू से पढ़ाएंगे, ठीक है। फर्स्ट यूनिट से स्टार्ट करेंगे। अगर आपको लगता है कि मैं पहले फोर्थ यूनिट पढ़नी चाहिए सर, ठीक है, आपको लगता है कि मैं थर्ड यूनिट से स्टार्ट करना चाहिए, फोर्थ के बाद थर्ड पे आ जाना चाहिए और फिर सेकंड पे आना चाहिए और फिर फर्स्ट पढ़नी चाहिए, तो वो आपके ऊपर डिपेंड करेगा। अदरवाइज इस वाली यूनिट में ना जो हमें बहुत सारा टाइम लगने वाला है। तो हम क्या करेंगे, हमारा देखो स्ट्रेटेजी क्या है कि हम एक टॉपिक तो पढ़ाएंगे इसमें से, ठीक है, और एक टॉपिक आपको पढ़ाएंगे फोर्थ यूनिट में से, इधर से यहाँ से पढ़ाना शुरू कर देंगे आपको इधर से, ठीक है। दो दो तो उधर एक टॉपिक खत्म होगा, इधर भी एक टॉपिक खत्म हो जाएगा, ऐसे है ना, डबल सिरे से चलेंगे अपन। मैं ऐसा चाहता हूँ कि आपको डबल तरीके से पढ़ाया जाए, first unit fourth unit, first unit fourth unit, इस तरह से पढ़ाया जाए, ठीक है। तो दूसरी और सेकंड, तो ये थोड़ा जल्दी हो जाएगा। तो ये यूनिट पूरी होते ही आपको लगेगा कि एक यूनिट हमारी पूरी हो चुकी है, ठीक है। फिर इसके बाद में हम सेम प्रोसीजर जो प्रोसेस जो है वो किस में करेंगे, सेकंड और थर्ड यूनिट के अंदर करेंगे, ऐसा ही। तो I hope आपको सिलेबस समझ में आ गया है कि आपको पढ़ना क्या है, कहाँ से आप क्वेश्चन पुटअप करेंगे, कहाँ से आप क्वेश्चन को चूज करेंगे पढ़ने के लिए, जो परफेक्ट जो तैयारी है आपकी, ताकि वो एग्जाम के अंदर आपका अच्छा सा जो है आउटपुट निकल के आए, ठीक है। तो मिलते हैं टॉपिक के साथ में नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए good bye, thank you very much.